तो जस्ट इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी इस्म, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है नाउन, मैं आप लोग को बताई थी noun is the name of person, place और थिंग, मतलब कि किसी भी चीज़ का नाम इस्म कहलाता है, जिसको इंग्लिश में नाउन और हिंदी में संज्ञा कहते हैं। और इस्म की दो किस्में, इस्म ज़ात और इस्म सिफ़त के बारे में मैं आप लोग को बताई थी, मौसूफ़ भी बताई थी और इससे तीन चार क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और हर बार पूछे जाएंगे, ये अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा। तो इसके पहला वाला वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए, आप लोग ज़रूर देख लें। आज के इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए हम लोग इस्म की बनावट के लिहाज से तीन किस्मों को समझने वाले हैं, यानी कि तीन टाइप हैं, हर एक टाइप को डीपली समझेंगे। हो सकता है कि आप ये टॉपिक ऑलरेडी पहले से पढ़ रखे हों, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी पिछले सेशन में आप लोग को पढ़ाया जा चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं अगर आप लोग पहले से पढ़े हैं या फिर नहीं भी पढ़े हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं और नया जो है ना आप लोगों का एक्साइटमेंट है, आप लोग पहली बार इस वीडियो को देखकर ये टॉपिक समझ रहे हैं, तो मतलब सभी के लिए ये आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन द एंड, यानी कि इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे इसी टॉपिक के बेस पर, मतलब सबसे पहले सारा टॉपिक कवर कराया जाएगा और उसके बाद से कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे जिससे जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है। और जैसा कि आप लोग का कमेंट आ रहा था कि मैम ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दीजिए होमवर्क के तौर पर, ठीक है, आप लोगों को ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दिया जाएगा, कम ही क्वेश्चन मैं दूंगी, लेकिन शर्त यह है कि जितना भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका कमेंट बॉक्स में आंसर लिख कर बताना है एनी how, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। इस्म, जिसको हम लोग कहते हैं नाउन, इस्म का मतलब नाम, किसी भी चीज़ का नाम, हमारा नाम आप लोग जानते हैं तो क्या कहलाएगा, इस्म कहलाएगा। इसका नाम मार्कर है, मार्कर क्या कहलाएगा, इस्म कहलाएगा। उसी तरह इस चैनल का नाम Gyapan Academy है, आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो चैनल का नाम क्या कहलाएगा, इस्म कहलाएगा। किसी भी चीज़ का नाम इस्म कहलाता है। तो इस्म का बनावट के लिहाज से, यानी कि नाम कैसे बना है, बनावट के लिहाज से तीन किस्में होती हैं, यानी कि तीन टाइप। पहला है ism jamid, दूसरा है ism masdar, तीसरा है ism mushtaq, ठीक है। यानी कि जामा, जामिद, मसदर और mushtaq, ये तीनों टाइप हैं। जामिद किसे कहते हैं, एक एक कर कर चलिए हम लोग समझते हैं। जामिद वह नाम, वह लफ्ज़ जो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना तो बना हो और ना ही उसे कोई दूसरा लफ्ज़ बने, तो उस तरह के इस्म को, उस तरह के नाम को कहा जाता है जामिद। जैसे कि चट्टान अपने आप में एक लफ्ज़ है, ये तो लफ्ज़ ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। उसी तरीके से पहाड़, ठीक है, किताब, तो ये सभी लफ्ज़ ism jamid कहलाएंगे। लेकिन अगर बात की जाए मसदर की, तो मसदर वैसे लफ्ज़ होते हैं ना जो किसी और लफ्ज़ से तो बने नहीं होते हैं, लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन सकते हैं। जैसे कि पढ़ना, पढ़ना से पढ़ाई बन जाएगा, पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, पढ़ती है, पढ़ता है, पढ़ेगी, पढ़ रहा है, पढ़ रही है। यानी कि पढ़ना एक लफ्ज़ है, इससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं, ढेर सारे फ़ेल यानी कि क्रिया बन जा रही है, लेकिन पढ़ना जो है ना ये किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ नहीं है, भले ही इससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। तो इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे? मसदर कहेंगे। उसी तरीके से लिखना, लिख लिखना से लिखने वाला, लिखने वाली, लिखावट, लिखती है, लिखता है, वगैरह वगैरह। तो लिखना ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा? मसदर कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ये किसी दूसरे लफ्ज़ से तो नहीं बना हुआ है, लेकिन इससे बहुत सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। उसी तरीके से दौड़ना, रोना, मसदर के लास्ट में हमेशा ना होता है, जैसे कि पढ़ना लास्ट में ना, लिखना लास्ट में ना, दौड़ना लास्ट में ना, रोना लास्ट में ना, हंसना, खेलना, उठना, बैठना, भागना लास्ट में ना ना। तो ये मसदर का पहचानने का ट्रिक होता है कि उस लफ्ज़ के लास्ट में ना देखने को मिलता है। लेकिन एक लफ्ज़ है नाना, नाना के लास्ट में भी ना है, लेकिन नाना लफ्ज़ मसदर नहीं कहलाएगा, ठीक है। ये इसका अपवाद, केमिस्ट्री में आप लोग अपवाद पढ़े होंगे ना, तो उसी तरह समझिएगा, ठीक है। बाकी जितने भी लफ्ज़ हैं, मतलब समझिए कि अगर वो फेल है और उसके लास्ट में ना है तो समझिएगा कि वो क्या है, मसदर। सिंपल। आगे बढ़ते हैं। तीसरा जो टाइप है वो है mushtaq. Mushtaq जो है वैसे वैसे लफ्ज़ को कहते हैं जो मसदर से तो बना है, लेकिन अब उससे आगे इस्म और फ़ेल नहीं बन सके। जैसे कि मसदर क्या है, पढ़ना। पढ़ना से पढ़ने वाला बन गया। अब पढ़ने वाला से आगे सोचेंगे कि आगे हम इसके आगे और कुछ बना लें, तो पढ़ने से पढ़ने वाला बन गया, लेकिन पढ़ने वाला से आगे अब आप कुछ नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो पढ़ने वाला क्या कहलाएगा, mushtaq कहलाएगा। क्यों? क्योंकि पढ़ना ये मसदर से बना है पढ़ने वाला, यानी कि mushtaq वह लफ्ज़ होते हैं जो मसदर से बने होते हैं। पढ़ना से पढ़ने वाला बन गया, पढ़ने वाले से आगे कुछ नहीं बन सकता है, तो इसको क्या कहेंगे, पढ़ने वाला को mushtaq कहेंगे। पढ़ना से मान लीजिए पढ़ने वाली है, तो पढ़ने वाली के आगे अब हम लोग कुछ नहीं बना सकते हैं ना, तो पढ़ने वाली क्या कहलाएगा, इसमें mushtaq कहलाएगा। उसी तरीके से पढ़ना से पढ़ता है बन गया है, तो पढ़ता है भी क्या कहलाएगा, mushtaq कहलाएगा। क्यों? क्योंकि पढ़ता है मसदर से बनना है पढ़ना, यानी कि पढ़ना मसदर से बना है पढ़ता है। अब पढ़ता है कि आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो पढ़ता है क्या कहलाएगा, mushtaq कहलाएगा। उसी तरीके से पढ़ना से पढ़ेगी बन गया है, अब पढ़ेगी के आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं, ठीक है, तो पढ़ेगी ये क्या कहलाएगा, mushtaq कहलाएगा। I hope आप लोगों को ये तीनों टाइप समझ में आ गया होगा, jamid, masdar और mushtaq। इन तीनों में सबसे आसान है मसदर को पहचानना, क्योंकि मसदर वैसे लफ्ज़ होते हैं जिसके लास्ट में ना होता है, हंसना, खेलना, उठना, बैठना, दौड़ना, भागना, ठीक है, लास्ट में ना ना ना। तो यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ, जिस लफ्ज़ के लास्ट में ना हो उसको बिना सोचे समझे मसदर टिक कर देना है, ठीक है। और क्वेश्चन इसी तरीके से आप लोग एग्ज़ाम में पूछा जाएगा कि मुंदरजा ज़ैल में से jamid की पहचान करें, यानी कि jamid कौन सा है चारों ऑप्शन में से पहचानना है, या फिर मसदर की पहचान करें, या फिर mushtaq की पहचान करें, इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पर समझिए ये तीनों टॉपिक समझ में आ गया। अब jamid की दो किस्में हैं, यानी कि ये जो इसमें jamid है वह लफ्ज़ जो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना ही बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बने, अपने आप में वो यूनिक लफ्ज़ हो, जैसे कि चट्टान, पहाड़, किताब, कलम, ये अपने आप में लफ्ज़ है, इससे कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बन सकता है, ना तो ism ना ही फ़ेल बन सकता है। तो इसको क्या कहेंगे? जामिद कहेंगे। तो जामिद जो है ना, जामिद के दो टाइप हैं, पहला है ism marfa और दूसरा है ism nakrah। Ism marfa को इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। Ism nakrah को कहा जाता है इंग्लिश में कॉमन नाउन और हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। समझिए यहाँ पर ism marfa और ism nakrah किसे कहते हैं। Ism marfa किसी भी चीज़ का ख़ास नाम कहलाता है और ism nakrah किसी भी चीज़ का आम नाम कहलाता है। आम नाम को जिससे पूरी जाति का बोध हो। जैसे कि अगर मैं ये कहूँ कि हमारा देश महान है, तो मैं एक पर्टिकुलर देश का नाम नहीं ली, मैं सिर्फ बोली हमारा देश महान है, ठीक है। अब देश में तो कोई भी देश हो, हो सकता है, देश की पूरी जाति आ जाएगी। देश में भारत यानी कि हिंदुस्तान भी हो सकता है, पाकिस्तान भी हो सकता है, अफ़गानिस्तान भी हो सकता है, सऊदी अरबिया भी हो सकता है, ठीक है, चीन भी हो सकता है। मैं किसी को भी बोल सकती हूँ, यानी कि देश, देश ऐसा लफ्ज़ है, ऐसा आम नाम है जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा है, यानी कि देश में सभी देश आ जा रहे हैं। मैं किसी भी देश को कह सकती हूँ ना, यानी कि देश बोलने से एक पर्टिकुलर, एक ख़ास देश का नाम नहीं पता चल रहा है, यानी कि देश लफ्ज़ क्या है, एक आम नाम है। तो देश क्या कहलाएगा? Ism nakrah कहलाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि हमारा भारत देश महान है, तो अब मैं यहाँ पर देश में एक पर्टिकुलर, एक ख़ास देश का नाम ले ली, भारत देश। तो यहाँ पर एक ख़ास नाम जो ली ना, भारत, तो भारत क्या कहलाएगा? Ism marfa कहलाएगा। भारत देश क्या कहलाएगा? Ism marfa, जो कि ख़ास नाम को कहते हैं। तो I hope आप लोगों को ism marfa और ism nakrah समझ में आ गया होगा। Ism marfa ख़ास नाम को और ism nakrah किसी भी चीज़ के आम नाम को जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा हो, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ कि मैं शहर में रहती हूँ, तो शहर तो कोई भी शहर हो सकता है, मैं किसी भी शहर में रह सकती हूँ। अब मैं एक कोई ख़ास शहर का नाम नहीं बताई, शहर में शहर की पूरी जाति आ जाएगी, यानी कि शहर क्या है, एक आम नाम है, तो शहर हो जाएगा ism nakrah जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा है। लेकिन ism marfa, जैसा कि इसको क्या कहते हैं, ख़ास नाम, यानी कि शहर में एक ख़ास नाम ले ली पटना, कि मैं पटना शहर में रहती हूँ, तो अब शहर का एक पर्टिकुलर, एक स्पेशल नाम आ गया पटना, तो पटना क्या कहलाएगा, ये एक ख़ास नाम है ना, तो ये कहलाएगा ism marfa। तो I hope आप लोगों को ये सारा टॉपिक समझ में आ गया होगा। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करना चाहती हूँ मैं, क्योंकि शॉर्टकट में अगर हम लोग ज़्यादा कम टाइम में ज़्यादा नॉलेज गेन करें तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब वो लम्हा आ चुका है जहाँ पर मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछने वाली हूँ और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है, ठीक है। चलिए तैयार हो जाइए, मैं आप सभी लोगों से क्वेश्चन पूछ रही हूँ और ध्यान से सुनिए। Ism jamid आप लोग समझ गए हैं, masdar समझ गए हैं और mushtaq समझ गए हैं। तो ism jamid का लगभग मतलब कम से कम तीन एग्जाम्पल आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, ठीक है, तीन एग्जाम्पल। उसी तरीके से masdar का भी तीन एग्जाम्पल, कमेंट बॉक्स में लिखें। और mushtaq का भी तीन एग्जाम्पल कमेंट बॉक्स में आप लोग जो है ना लिख कर बताएं, ठीक है। jamid masdar mushtaq का तीन तीन एग्जाम्पल अब लिखेंगे कैसे, कमेंट बॉक्स ओपन कर लीजिए और jamid लिख कर डैश दे दीजिए और jamid का तीन एग्जाम्पल, masdar और फिर जो है ना पैराग्राफ चेंज करते हुए नीचे चले जाइए और फिर masdar लिख कर डैश दे दीजिए और फिर इसका तीन एग्जाम्पल लिखिए। इसी तरीके से आप लोगों को टाइप करके कमेंट बॉक्स में लिखना है। और Ism marfa का कम से कम आप लोगों को पाँच एग्जाम्पल लिखना है। कितना एग्जाम्पल? पाँच। और Ism nakrah का भी पाँच एग्जाम्पल। ये आप लोगों का हो गया होमवर्क के तौर पर कुछ क्वेश्चन। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को रिमाइंड कर दूं कि अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दें। चैनल पर नए नए आए हुए हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि इस वीडियो को आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन जितने भी रिश्तेदार है, व्हाट्सएप ग्रुप है, चाहो तो आप शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। ठीक है, फाइनली अब हम लोग इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।